चोरों के होसले इतने बुलंद हो गए है कि उन्हें कालोनियों में लगे CCTV कैमरों का भी डर नहीं है चोर बिना किसी भय के चोरी की वारदातों को अंजाम देने में लगे हुए है चोरी की एक ऐसी ही घटना CCTV कैमरे में कैद हुई है जिसमें चोर बैकोफ चोरी की वारदात को अंजाम देते दिखाई दे रहे है दक्षणी पूर्वी जिला कालिंदी कुंच थानक शित्र की कॉलोनी जेटपूर खधा कॉलोनी गली नंबर एक में रहने वाले राम केवल पांडेया ने हर रोज की तरह अपनी बैक अपने घर के सामने खड़ी की थी लेकिन सुभा उन्होंने देखा कि उनकी बाइक चोरी हो चुकी है जब उन्होंने आसपास के CCTV कैमरों को खंगाला तो दो चोर बाइक चोरी करके ले जाते हुए दिखाई दिए आप देख सकते हैं देर रात जब कॉलोनी के लोग अपने अपने घरों में सो रहे थे तब यह दो चोर चोरी करने के इरादे से गली-गली घूम रहे थे CCTV फुटेज में देर रात लाल और काली टी-शर पहने दो लड़के एक गली से निकलते दिखाई दे रहे हैं इनके चलने का अंदाज इतना बैक होब है कि कोई इन्हें देखकर ये अंदाजा नहीं लगा सकता था कि कॉलोनी में चोरी के इरादे से घूम रहे हैं लाल और काली टी-शर पहने दोनों लड़के जैतपूर खधा कॉलोनी गली नमबर एक में घुसते दिखाई दे रहे हैं लगभग पांच मिनिट के बाद लाल टी-शर वाला लड़का अकेले मूपार मास्क बांधे बाइक चोरी करके जाते दिखाई दे रहा है और काली टी-शर वाला लड़का गली के दूसरी तरफ से भाग गया पूरी वारदात CCTV कैमरे में कैद हो गई है CT 2459 यहां पर मैं अपनी भाइक खड़ी किया था सांप आड़ वजे सुभे चार बजे साड़े चार बजे जब मैं उठा हूँ तो मेरी बाइक गाइब थी फिर मैंने फूटेज निकलवाया तो मेरी बाइक ले जाते हुए चोरों को वहां से दिखाई दिया पीरित राम केवल पांडेया ने अपनी बाइक चोरी की रिपोर्ट कालिंदी ठाने में कर दी है मौके पर पहुँचे पुलिस कर्मियों ने सीसी टीवी के आधार पर चोरों की तलाश शुरू कर दी है संसनी ओफ इंडिया नेटवर्क क्राइम कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेश में हो सकता है रहे हर पल चौकस और साथ ही क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए संसनी ओफ इंडिया यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब लाइक और शेयर करना न भूले